स्वागत है आपका sach Bihar में और मैं सुमित कुमार। देखिए, BPSC Teacher Result जिस तरह से आती है उसके बाद एक के बाद एक उसमें कमियां जिस तरह से छात्र नोटिस करते हैं और उसके बाद Patna High Court में तांता लग जाता है रीट दायर करने की कि इस तरह के गड़बड़ी है, कभी ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी का होता है तो कहीं महिलाओं के साथ होता है, कहीं विकलांग वाले कोटे के साथ है, तो हर किसी में एक अलग अलग प्रॉब्लम है। इस प्रॉब्लम को लेके Patna High Court पहुंचने की होड़ लग जाती है। हमारे सामने Patna High Court के एडवोकेट जगजीत रोशन सर हैं और हमें समझने की एक कोशिश है इनके पास आके कि जो ये केस लड़ने जा रहे हैं और छात्रों का ये लगातार पूछा जा रहा है हमारे माध्यम से फोन करके कमेंट में कि क्या होने वाला है कोर्ट में, क्या फायदा भी होने वाला है या बस यही भेड़ चाल चलते गए, सब लोग रीट दायर कर लिए। तो सर स्वागत है sach Bihar में आपका।
धन्यवाद।
और क्या लगता है सर, इतने सारे, हम सीधा सवालों पे आते हैं कि इतने सारे जो अभ्यर्थी उम्मीद के साथ रीट दायर किए हैं उनकी क्या ग्राउंड होगा और क्या अपडेट है इस केस में, कहां तक आप लोग पहुंचे और कितनी जल्दी सुनवाई की उम्मीद है?
वकील की सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए कि अगर केस में मेरिट है, केस में अगर लीगल ग्राउंड है और अगर लगता है कि हाँ इस लीगल ग्राउंड पे इनको कुछ फायदा हो सकता है, तो क्लाइंट को सबसे पहले वो सच्चाई बताने।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारे पास जो अभी तक मैंने ईडब्ल्यूएस का केस फाइल किया है और हमारे साथ जो इनका कंसल्टेशन हुआ है और हमने जहां तक इनके लीगल पॉइंट को देखा है, इस, इस केस में बहुत हद तक बिहार सरकार से बहुत बड़ी चूक हुई है या बीपीएससी से चूक हुई है और which has resulted in discrimination, जिसके कारण बहुत बड़ा डिस्क्रिमिनेशन हो गया है। जब आप रिजर्व कैटेगरी मान रहे हैं, ईडब्ल्यूएस को 10% रिजर्वेशन दे रहे हैं, उस जिस तरह से शेड्यूल कास्ट को, शेड्यूल ट्राइब्स को, फिजिकली हैंडीकैप्ड को, ओबीसी को, बीसी को, हर क्लास को आप रिजर्वेशन दे रहे हैं, इसी तरह economically weaker section is also a reserve class.
छूट दे रहे हैं, हाँ। हम्म।
तो बाकी सारे क्लास को आप सीटेट में रिजर्वेशन दे रहे हैं, तो ईडब्ल्यूएस को क्यों नहीं?
हम्म।
और इस पे आपका कोई क्लियर स्टैंड ही नहीं है। और इससे पहले की सारी बहाली, चाहे वो हेडमास्टर की हो, एडवर्टीजमेंट नंबर दो 2022 बीपीएससी के द्वारा ही कंडक्ट कराया गया था, एडवर्टीजमेंट नंबर 4 2022 बीपीएससी के द्वारा ही कंडक्ट कराया था, उसमें भी 5% रिलैक्सेशन दिया गया था ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी को, बाकी सारे कैटेगरी की तरह, जिसको 5% है 5%, जिसको 10% है उसको 10%।
हम्म।
लेकिन इस इस एडवर्टीजमेंट में पता नहीं ये चूक कैसे हो गई। और इतना ही नहीं, सबसे बड़ा class within a class इन्होंने जनरेट कर दिया।
हाँ, ये बड़ा इशू है क्लास
ये सबसे बड़ा इशू है। अगर आपको नहीं देना था तो आप पुरुष और महिला दोनों में से किसी को नहीं देते। आपने ईडब्ल्यूएस के महिलाओं को 5% रिलैक्सेशन दे दिया, अब तो पुरुष को नहीं दिया।
ये तो सबसे बड़ा डिस्क्रिमिनेशन कर दिया आपने। और जबकि ना तो एडवर्टीजमेंट में लिखा है, ना रूल में लिखा है और ना आपके क्लियरिफिकेशन में ईडब्ल्यूएस की चर्चा है, तो आपने महिलाओं को रिजर्वेशन कैसे दे दिया? जब महिलाओं को दिया है तो पुरुष को भी दिया जाए।
तो ये ग्राउंड बहुत मजबूत है कोर्ट में।
ये इसी इसी मेन ग्राउंड के साथ मैं कोर्ट जा रहा हूँ और इसी ग्राउंड पे मैंने आज ही रिट याचिका दायर किया है, जिसकी कॉपी स्टेट काउंसिल को भी सर्व कर दी गई है और बीपीएससी को भी सर्व कर दी गई है। और आज कल परसों तक टोकन नंबर और केस नंबर मिलने की उम्मीद है। उसके बाद जितनी जल्द हो इसकी सुनवाई की मैं कोशिश कर रहा हूँ।
तो इस पे और लोगों का क्या स्टैंड है? मतलब आपकी मतलब उनके जो भी बीपीएससी के तरफ से अधिकारी होंगे या उनके एडवोकेट होंगे,
अब तो वो तो वो तो अब केस फाइल होगा, वो क्या स्टैंड लेते हो तो उन पे डिपेंड करता है।
मतलब उन्हें कॉपी सौंप दी गई है, अब वो लोग तैयारी करेंगे।
कॉपी सौंप दी गई है, वो उसकी तैयारी करेंगे, वो क्या जवाब लेके आते हैं फिर हम लोग उसका देखेंगे। अभी तो हम लोग को तो ये दिखाना है कि हमारे साथ इलीगल एक्ट हुआ है, आर्बिट्रेरीनेस हुआ है, हमको इलीगल तरीके से, जबकि हम हमारे सत्तर परसेंट ऑफ द हमारे जो पिटिशनर्स हैं उनको कट ऑफ मार्क्स से भी ऊपर मार्क्स है, उनको जो मिनिमम क्वालिफाइंग भी नहीं, कट ऑफ मार्क्स, हम मिनिमम क्वालिफाइंग की भी बात नहीं कर रहे हैं, कट ऑफ मार्क्स की कर रहे हैं। सत्तर परसेंट पिटिशनर है जो क्वालिफाइंग कट ऑफ मार्क्स से ऊपर है, बाकी जो तीस परसेंट है उनको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स से ऊपर है। उनके लिए भी मैंने इसमें प्रेयर किया है कि उनके केस को क्यों नहीं कंसीडर किया जाए।
एक एक बहुत बड़ा ये है कि जो भी रीट दायर किए हैं तो रीट में ऐसा होता है कि जो लोग मतलब कोर्ट जाते हैं उनके पक्ष में बातें होती हैं, लेकिन क्या मतलब Patna High Court को अगर दिखेगा इसमें गड़बड़ी तो क्या एक जनरल वे में इसको भी सुनवाई हो सकता है या फिर सिर्फ उनको ही लाभ होगा जो रीट दायर किए हैं?
जहां तक हमारा अनुभव है, लगभग केसेस में ऐसा ही होता है, जो रिट फाइल करते हैं उनको ही फायदा होता है। कारण यह है कि सिर्फ अगर आपको तकलीफ है तो आप जाइए डॉक्टर के पास, उसी तरह अगर आपको तकलीफ है तो आप कोर्ट के पास आइएगा, तब कोर्ट उसका इलाज करेगा। लेकिन इन जनरल कहा जाए कि अब मान लीजिए अगर सत्तर हजार लोगों का ये एग्जामिनेशन हुआ है, मान लीजिए उसमें एक हजार लोग हाई कोर्ट आए, तो उस एक हजार लोगों के लिए सत्तर हजार लोगों को तो नुकसान कोर्ट नहीं पहुंचाएगी। उस पूरे सिलेक्शन प्रोसेस को खत्म कर देंगे तो यानी कि उस पूरे सत्तर हजार लोग एग्रीव्ड हो जाएंगे। तो एक हजार के इलाज के लिए सत्तर हजार को तो बीमार नहीं किया जा सकता है।
नहीं, लेकिन ये भी तो है सर कि ये बीमारी ना हो के महामारी हो जाए तो उस केस में तो एक का इलाज बाकियों को भी तो रोकथाम के लिए देखना होगा।
वैसे केस वैसा वैसा अगर कोर्ट कंसीडर करेगी कि लार्ज पैमाने पे घोटाला हुआ है या गड़बड़ी हुई है, ये तो चूक भी, मैं तो ये भी कह रहा हूं कि ये चूक भी हो सकती है बीपीएससी से, लेकिन जब बहुत बड़े स्तर पे धांधली होती है तो ऑफकोर्स सुप्रीम कोर्ट भी इंटरफेयर करता है, हाई कोर्ट भी इंटरफेयर करता है। लेकिन अभी इस बड़े पैमाने पे धांधली तो मुझे नहीं दिख रहा है, लेकिन हाँ चूक कहीं ना कहीं बीपीएससी से हुई है।
क्यों हुई है और वो मानने के लिए तैयार नहीं है अभी तक,
अभी अब ये कैसे कहा जाए, अभी तो केस फाइल हुआ है, अब वो क्या जवाब देते हैं उस पर डिपेंड करता है। अगर मान मान गए रहते तो हाँ ये भी कह सकते हैं मानने के लिए तैयार नहीं, क्यों क्योंकि क्योंकि इस बात का संज्ञान उनको है।
क्योंकि अब तक सुधार दिए होते मान लिए होते तो।
हमारे पिटिशनर ने यहाँ तक कि रिप्रेजेंटेशन भी फाइल किया और आज नहीं किया, डेढ़ महीने पहले किया, उस पर आज तक किसी ने सुनवाई तक नहीं की।
विचार भी नहीं किया।
अच्छा सर, ये ये हो गया इकोनॉमिक वीकर सेक्शन का, बाकी लोगों का क्या है अब, मतलब उसका भी रिट फाइल हो रहा है या फिर क्या हो रहा
अभी अभी हम शेड्यूल कास्ट वालों का भी रेट कल से परसों तक फाइल कर रहे हैं। उसमें इन्होंने क्या किया है कि ओपन कैटेगरी महिलाओं का काउंसलिंग, जैसे आपने दोनों का अलग अलग सीट रिजर्व किया, पुरुष के लिए एक, महिलाओं के लिए 50 परसेंट सीट कार्व कर दिया, आप 50 percent reservation that is good. लेकिन उसमें अगर कोई महिला काउंसलिंग आए हैं तो पहले आप ओपन सीट को पहले भर रहे हैं और तब जब ओपन सीट में सारी महिलाएं भर गई हैं, महिलाओं का सीट खाली रह गया है, एससी वाले जो क्वालिफाई कर चुके हैं जिनको कट ऑफ मार्क्स से ऊपर है सीट की कमी, और तीन हजार से ऊपर सीट खाली रह गई है।
है? उनका भी नहीं हो। बताइए, मतलब ये बात ये है मोटा मोटी कि महिलाओं को भी रिजर्वेशन है, लेकिन पहले उस कैटेगरी को, महिलाओं वाले सीट को नहीं फुल करके कैटेगरी में फुल किया गया।
मतलब महिलाओं का हाँ, इसको ओपन कैटेगरी में सीट ओपन कर दिए हैं, जिसके कारण हुआ क्या है तीन हजार आप सिलेक्शन प्रोसेस कर रहे हैं ना, आप रिजेक्शन प्रोसेस तो कर नहीं रहे हैं। आप ये एडवर्टीजमेंट लाए हैं पोस्ट को सेलेक्ट करने के लिए कि रिजेक्ट करने के लिए। आप अगर सात हजार पोस्ट लाए हैं, अगर रिजेक्शन नहीं करना है तो आप कट ऑफ नब्बे पे कर दीजिए, कोई एक आदमी सेलेक्ट नहीं होगा, आपने बहाली भी निकाल दी, लेकिन आपने सिलेक्शन प्रोसेस लाया है। आप ऐसा मेथोडोलॉजी लाइए कि सात हजार पोस्ट लाए हैं, सात हजार पोस्ट बढ़ जाए, तो आपने तीन हजार पोस्ट आपका खाली रह गया, आपने क्या सिलेक्शन प्रोसेस अडॉप्ट किया?
क्या पता कि कोशिश ही हो कि खाली रखा जाए।
अब ये
तो चलिए, ये इशू हालांकि बीपीएससी का है और शिक्षा विभाग का है, ये प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई अब कितना करता है Patna High Court का, इस पे क्या रुख होता है ये तो देखना होगा। अब छात्रों के लिए एक बड़ा कंफ्यूजन बन गया कि जो लोग रीट नहीं दायर किए वो भी घर बैठे अब सोच रहे हैं कि कर देते तो शायद अच्छा होता, कहीं जनरल वे में नहीं आया फैसला तो।
अब ये तो ये तो हमारे डिस्क्रिप्शन में नहीं है, फैसला तो हमने
या अभी भी छात्रों के पास मौका है कि वो कर सकते हैं रीट दायर,
बिल्कुल मौका है, बिल्कुल मौका है। अभी रिजल्ट आए कितने दिन हुए हैं, अभी तो दस दिन भी नहीं हुए रिजल्ट आए।
क्योंकि कई दिव्यांग भी हैं जो जिन्हें लग रहा है कि उनके कोटा का भी रिजल्ट नहीं दिया गया है, बल्कि उन्हें कैटेगरी में फॉल करके रिजल्ट दिया गया है, तो वो भी कर सकते हैं क्या?
अन, सब बिल्कुल कर सकते हैं। अन्याय के महात्मा गांधी अकेले अन्याय के खिलाफ लड़े थे, अन्याय के लिए झुंड की जरूरत नहीं होती है, एक आदमी भी अन्याय के खिलाफ लड़ेगा उसको भी न्याय मिलेगी।
ठीक है सर, शुक्रिया हमें समय देने के लिए। और कई सारे अभ्यर्थी हैं जिन्हें अब बहुत सारा उम्मीद है और वो टकटकी निगाह से रोज फोन को देखते रहते कि कब नोटिफिकेशन आए कि कुछ हुआ फैसला, इसमें कुछ बातें हुई। इसी ए, मतलब जद्दोजहद में हमारे तक मीडिया के लोगों से भी संपर्क करते रहते हैं, फोन करते रहते हैं, कमेंट करते रहते हैं कि कुछ तो अपडेट बताओ। तो ये अपडेट है, देखिए अब आगे क्या होता है, जल्दी जो कुछ भी नया अपडेट आएगा हम आपके साथ लाने की कोशिश करेंगे। और सर शुक्रिया एक बार फिर समय देने के लिए। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। देखते रहिए sach Bihar, नमस्कार।